अजिएम और तहसिलदार का अपहरन कर्मार पीट करने वाले शराब माफिया सुखराम ने किया कोट में सरेंडर मामला धार जले के कुक्षी थाना अंतरगत का है जहां पर वैद शराब पर कारवाई करने गए थे तब अचानक से शराब माफिया ने SGM और तहसिलदार पर हमला कर दिया था जुसके बाद तहसिलदार का अपहरन कर ले गए थे जुसकी जानकारी लगते ही धार जले के कई थानों के प्रभारी सहित धार के कई आला अध बड़ा इनाम भी रखा था मगर कल अचानक शराब माफिया का मुख्य आरोपी सुखराम ने कुक्षी कोट में सरंजर कर दिया था उसके साथ एक बार आरोपी योगेश भी था जिसके बाद कोट ने दोनों आरोपी की तीन दिन के रिमान मन्सूर की थी जिसके बाद सुखरा में कुल किस आरोपी बनाए गया थे जुसमें से अब तक 13 आरोपियों को पुलस ने गरफतार किया है पुलिमिला कि इसमें 21 आरोपी थे और इसमें अभी अम लोगों ने 13 आरोपी जिर्फतार कर लिया है सुखलाल के गरफ्तारी के उपरांद इसके इसके प्रॉब्लम थी और इसको पूर से यह आर्ट बेशिंग भी रहा है और इसके इसको इसको अभी परतमान में यह बढ़वानी एसकवाल में जो है उप्चारत है प्रॉब्ल में करestsाजी इसमें पुलिस के द्वारारा पुरी वीश्ना में बतुम मैंने फरारी में अरुप सुखलाल इसके साथ ही आ Oreo का रहा है इक कौन-पूं पूर 12 स्रक्षगन्थ साथ साथ में इनके द्वार्दात के समय हात्यार और बाति यह बहान श्तवाल किये कि अंग।